Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 15 में जो आपसे पॉलीमर या बहुलकों पर टिप्पणी पूछी है, उसका आपका सा, ठीक है, भाग आपका क्या है, सा है। इससे पहले हमने आ और बा को डिस्कस कर लिया है, आज हम जानेंगे सा के बारे में। कह रहा Polystyrene, ठीक है, Polystyrene जो कि आपका क्या है, एक बहुलक है या पॉलीमर है। इस पे क्या करना है, आपको टिप्पणी लिखनी है। क्या करनी है, टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो इसमें क्या टिप्पणी पूछ रहा है, सबसे पहले कह रहा है कि आपका जो Polystyrene होता है इसका फॉर्मेशन हमें किस तरह से करना है, ठीक है, किस तरह से इसका फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये इसकी अगर हम बात करें तो ये आपका क्या है, एक स्टायरीन है। क्या है ये, ये आपका, ये आपका कुछ स्टायरीन होता है, ठीक है। क्या होता है, स्टायरीन होता है। और इसके जब एन मॉलिक्यूल आप जोड़ दोगे आपस में, क्या कर दोगे, एन मॉलिक्यूल जब आप इसके आप, आपस में जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा, ये Polystyrene, यानी कि स्टायरीन के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में जब जुड़ जाते हैं या एक चैन बना लेते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। क्या कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। और जो आपका प्रोडक्ट बनता है वो क्या हो जाएगा, Polystyrene, यानी कि बहुत सारे स्टायरीन आपस में मर्ज हो चुके हैं, ठीक है। तो भाई क्या हो जाएगा, Polystyrene हो जाएगा, ठीक है। ये दे रखा Polystyrene. कह रहा है एथाइल बेंजीन के हाइड्रोजिनेशन से स्टायरीन प्राप्त होता है। जो आपका इथाइल होता है और बेंजीन, इन दोनों के हाइड्रोजनेशन से आपको क्या मिलता है, स्टायरीन मिलता है, ठीक है। ये आपका बेंजीन है और ये क्या आपका इथाइल है। तो इन जो इन दोनों के हाइड्रोजनेशन से, हाइड्रोजनेशन मीन्स होता है हाइड्रोजन का एडिशन या हाइड्रोजन का जुड़ना। यह है स्टायरीन किसी परऑक्साइड की उपस्थिति में पॉलीमराइज्ड होकर Polystyrene देती है। अब जो हमें क्या मिला है, स्टायरीन जो मिल गया हमें, किससे मिला है, एथिल और बेंजीन से स्टायरीन मिला है। अब ये स्टायरीन क्या करता है, किसी परऑक्साइड की उपस्थिति में, ठीक है, कोई आपका परऑक्साइड हो सकता है की उपस्थिति में क्या करता है, ये पॉलीमराइज्ड होकर या क्या करता है, पॉलीमराइज्ड होकर, ठीक है, आपस में एक दूसरे से मिलकर, बहुत सारे अणु एक दूसरे से कंबाइन होकर क्या बनाते हैं, Polystyrene का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं भाई, Polystyrene का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से जो है Polystyrene का फॉर्मेशन हो रहा है। ये क्या है आपका बेंजीन है, क्या है आपका बेंजीन है, ठीक है। ये आपका क्या है, कोई एथीन है, क्या है आपका एथीन। अब ये दोनों आपस में क्या करेंगे, ये दोनों आपस में क्रिया करेंगे और क्या प्राप्त करेंगे, स्टायरीन प्राप्त, स्टायरीन देंगे, ठीक है। क्या देंगे, ये स्टायरीन हमें यहाँ से।
मिलेगा। तो इसका जो हाइड्रोजन होगा, ठीक है, क्या होगा, इसके ऊपर आपका एक हाइड्रोजन होगा, ठीक। अब ये ए एल सी एल है, क्या है आपका, ए एल सी एल है, एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है। अब ये क्या होगा, जो आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मान लो इसमें कुछ इस तरह से बॉन्ड का डिसोसिएशन हुआ या बॉन्ड टूटा, तो यहाँ पर कैसा आ जाएगा, मान लो माइनस का, यहाँ पर कैसा आ गया, मान लो प्लस का। अब ये बॉन्ड हटेगा ना तभी तो ये जुड़ेगा जाके, जब ये बॉन्ड टूटेगा और ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पर मान लो अभी बैलेंस पूरी है कार्बन की, तो इसको पूरा करने के लिए इस हाइड्रोजन को आपको हटाना होगा, जब ये जुड़ेगा जाके। तो ये बॉन्ड आपका क्या हुआ, यहाँ से ब्रेक हुआ कुछ इस तरह से, इस पे क्या आ गया माइनस का, इस पे क्या आ गया प्लस का आ गया। इसी तरह से इस पे कैसा आ जाएगा आपका पॉजिटिव, और यहाँ पर कैसा आ जाएगा आपका माइनस का, ठीक है। अब ये वाला कार्बन है वो यहाँ पर जाके अटैक हो जाएगा, ठीक है। ये जो माइनस का चार्ज है वो इस वाले कार्बन पे जाके अटैक करेगा और क्या करेगा, C H two single bond C H two minus. अब इस पे क्या आ गया आपका माइनस आया हुआ है, और यहाँ से जो हाइड्रोजन आपका प्लस की फॉर्म में निकलेगा वो कहाँ चला जाएगा, इसी से आके आपका अटैच हो जाएगा और क्या बन जाएगा, C H single bond C H two single bond C H three. अब ये आपको मिल जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है, क्या मिल जाएगा, C H two single bond C H three plus benzene पे। अब देखो इसको क्या करना है, इसको आपने हीट कर देना है, ठीक है। कोई ऑक्साइड ले लो, ये क्या है आपका जिंक ऑक्साइड है, क्या है आपका जिंक ऑक्साइड है, ठीक है। इसकी उपस्थिति में हमने क्या करना है, इसको हीट कर देना है। जब आप इसको हीट कर दोगे तो यहाँ से दोबारा से आपका जो H two molecule है वो आप H two है वो आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। H two का अणु क्या निकल जाएगा आपका बाहर निकल जाएगा। तो आपका एक हाइड्रोजन यहाँ से और एक हाइड्रोजन यहाँ से आपके ये दोनों बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। ये मान लो कुछ इस तरह से जुड़े हुए, दो इस पे दो आपके हाइड्रोजन लगे हुए कार्बन पे, ये आपका बेंजीन रिंग है, ठीक है। क्या है आपका ये बेंजीन रिंग है, और ये क्या है आपका सी एच थ्री है, क्या है आपका सी एच थ्री है, ठीक है। तो यहाँ से आपके दो हाइड्रोजन निकल जाएंगे और कार्बन कार्बन के बीच में क्या आ जाएगा आपका डबल बॉन्ड आ जाएगा। क्या आ जाएगा, कार्बन कार्बन के बीच में आपका डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो बनेगा आपका ये क्या बन जाएगा, स्टायरीन बन जाएगा। क्या बन गया अभी ये, ये आपका हो जाएगा स्टायरीन, ठीक है। क्या बन गया, स्टायरीन बन गया। अब स्टायरीन का क्या करना है, पेरोक्साइड की उपस्थिति में पॉलीमराइजेशन करना है। क्या करना है, बहुलीकरण करना है। बहुलीकरण करने पर ये स्टायरीन, बहुत सारे स्टायरीन आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे से लिंक हो जाएंगे या एक दूसरे से जुड़ जाएंगे और एक लंबी श्रृंखला का फॉर्मेशन कर लेंगे। तो उसी लंबी श्रृंखला को हम क्या कहेंगे, Polystyrene कहेंगे। क्या कहेंगे अभी, Polystyrene, ठीक है, जो किसी पेरोक्साइड और की उपस्थिति में पॉलीमराइजेशन द्वारा बनता है। तो ये क्या है आपका एक बेंजीन है, इससे आपके क्या लगा हुआ है C H single bond C H two, और आगे इससे इसी तरह से ये बहुत सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, ठीक है। और बन क्या जाएगा आपका Polystyrene का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको स्टेप्स याद रखना है कि किस तरह से आपका स्टायरीन बन रहा है। फिर स्टायरीन का पेरोक्साइड की उपस्थिति में क्या करा हमने, पॉलीमराइजेशन कर दिया है। पॉलीमराइजेशन करने पर आपका क्या मिला है, Polystyrene मिल गया है, ठीक है। क्या मिल गया अभी आपका, Polystyrene मिल गया है। Polystyrene यह लीनियर पॉलीमर होता है। कैसा होता है आपका, रेखीय बहुलक होता है। कैसा होता है, रेखीय बहुलक, जो बोतलों के कॉर्क, फ्रिज के पार्ट्स, रेडियो कैसेट्स तथा टॉयज बनाने में प्रयोग किया जाता है। क्या बनाते हैं इससे भाई, बोतल, जो बोतल्स होती है उसके ऊपर देखा होगा आपने कि प्लास्टिक का एक ढक्कन लगा रहता है, ठीक है, लिड जिसे कहते हैं, प्लास्टिक का, वो खींचने वाला नहीं, कुछ इस तरह से अंदर उसमें जो धंसा रहता है, ठीक है। ये क्या है आपकी, मान लो ये आपकी क्या है भाई, बोतल है। अब इसमें क्या करना है कि कुछ इस तरह से प्लास्टिक का ढक्कन इसमें कुछ इस तरह से, इस तरह से देखा होगा आपने लगा रहता है, ठीक है। ऊपर से हम प्लास्टिक का ढक्कन लगा देते हैं, खींचने वाला नहीं, जो मतलब कुछ इस तरह का होता है, ठीक है। उसको उसमें अंदर जो उसका ये जो इसका होल होता है ना बोतल का, इसमें हम उसको तेज़ी से लगा देते हैं, ठीक है। तो उसी को कहते हैं कॉर्क। तो बोतलों के भी इससे क्या बनाते बनाते हैं, कॉर्क बनाते हैं। फ्रिज के पार्ट्स हो गए, रेडियो के पार्ट, रेडियो के जो कैसेट्स हो गए, वो भी किसी से, किससे बनाते हैं, Polystyrene से बनाते हैं, ठीक है। और बच्चों के खिलौने भी इसी से बनाते हैं, ठीक है। तो इन सभी में इसका उपयोग होता है किसका, अभी हमने क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा था भाई, Polystyrene. क्या पढ़ा था, Polystyrene, ठीक है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे, आपका आ जाएगा पॉली एक्रो, पॉली एक्रोनाइट्राइल। क्या आ जाएगा, पॉली एक्रोनाइट्राइल की बात करेंगे हम अगले वीडियो में, ठीक है। चलिए हमारे साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video.